दोस्तों नमस्कार मेरे चैनल पे आपनों का स्वागत है दोस्तों अभी तक बहुत सारे लोग दरोपदी मुर्मुजी के बारे में जादा कुछ नहीं जानते थे लेकिन हाल फिला हाल में जब से उनका नाम राश्पती उमिदवार के रुप में घोसित हुआ है तब से लोग उनके बारे में जानने की लगतार कोशिस कर रहे हैं तो दोस्तों आईए आज की इस वीडियो में दरोपदी मुर्मुजी की बारे में संचित जानकारी हासिल करते हैं दोस्तों दरोपदी मुर्मु जी जारखंड के राजपाल रह चुकी हैं और हाल में ही एंडिये ने इन्हें अपने भावी राशपती उमिद्वार के तोर पे इन्हें घोशित किया है दोस्तों अगर दरोपदी मुर्मु जी भार्त के राशपती बनने में कामियाब हो जाती हैं तो वह भारत की पहली ऐसी आदिवाजसी महला होंगी जो राशपती बनेंगी साथ में भार की दूसरी महला रासपती होंगी दरपदी मुर्मु जी का प्रारंभिक जीवन दोस्तों दरपदी मुर्मु जी का जन्म भारत देश के उरिशा राज के महरुभंज जीले में हुआ था 20.1958 को और इनका जन्में एक आदिवासी परिवार में हुआ था दोस्तों इनका पूरा नाम द्रोपदी मुर्मू है और इनके पिताजी का नाम बिरांची नराइन टुड़ू है और इनके पती का नाम स्याम चरन मुर्मू है और इनकी आयू शोंसट वर्स है द्रोपदी मुर्मू जी की सिक्षा दोस्तों तुरपती मुर्मुजी की प्रारंबिक सिक्षा इनके इलाके के ही एक गाउं में हुआ और अपनी प्रारंबिक सिक्षा पूरी करने के बाद इन्होंने अपने उचतर सिक्षा के लिए भूबनेस्वर चले जाने का फैसला लिया और भूबनेस्वर के ही एक रामा देवी कॉलेज से इन्होंने अपनी ग्यर्योशन सिक्षा पूरी की दोस्तों इन्होंने अपनी गेरियोसंग सिख्छा पूरी करने के बाद उनिस्वा गौर्णमेंट में बिली विभाग में जूनियर अशिस्टेंट के रूप में कारी किया इसके बाद दोस्तों इन्होंने 1994 में राय रंगपूर में इस्तित अर्विंदो इंटिगरल एजुकेशन सेंटर में एजे टीचर एक सिख्षक के रूप में 1997 तक कारी किया हूँ 1997 के बाद इनका राजनीतिक कैरियर स्टार्ट होता है दोस्तों साल 1997 में पहली बार ओडीसा के राय रंगपूर जीले से ये जीला पारसद चुनी गई इसके साजी दोस्तों साल 2002 से साल 2009 तक मयूर भन जीला से भाजपा अधक्च के रूप में इन्हें मनुर्थ किया गया इसके अलावा दोस्तों इन्हें साल 2002 से साल 2009 तक भाजपा के जीला अध्धक्च बनने का भी मौका मिला आईए दोस्तों अब उनके राजनितिक जीवन के बारे में कुछ बाचित कर लेते हैं दोस्तों इन्हों ने साल 2000 से 2004 तक उरिशा गौर्नमेंट में ट्रांस्पोर्ट और वानिजिक विभाग में अपना सेवा दिया दोस्तों इन्हों ने साल 2002 से 2004 तक उरिशा गौर्नमेंट के मतस पालन पसुपालन और राजमंत्री के तौर पर भी सेवा दिया दोस्तों इन्होंने भारती जन्ता पार्टी स्टी मोर्चा की प्रदेश अधक्ष का पद भी 2006-2009 तक सम्हाला दोस्तों 2013 स至 2015 तक इन्होंने भारती जनता पारटी, ISETP, मोर्चा, और भारती जनता पारटी, राष्ट्रिय अनुश्चित जाती, कारकरनिक शमिती के तदस के रूप में काररत रहे दोस्तों इन्हें 2015 से 2021 तक जारखन राज के राजपाल के रूप में भी चुना गया दोस्तों इनकी साधी स्यामचरण मुर्मूजी के साथ हुई थी जिनसे इन्हें तीन संतान प्राप्त हुए जिनमें की दो बेटे थे और एक बेटी थी खलांकी दोस्तों इनका परिवारिक जीवन ज्यादा सुख में नहीं रहा इनके पती और दोनों बेटे आज इस दुनिया में नहीं हैं दोस्तों द्रपदी मुर्मूजी को साल 2007 में नील कंट पुरुषकार मिला सर्वसेश बिधायक के लिए और इसा बिधान सवा छेतर से दोस्तों इस परकार अगर द्रपदी मुर्मूजी रास्पती बन जाती हैं तो उनके लिए और हमारे लिए काफी गर्व की बात होगी क्योंकि भारत में पहली आदिवासनी महला रास्पती बनने जा रही हैं वो दोस्तों हम उन्हें अगरीम वधाई देते हैं रास्पती बनने की और दोस्तों इस चोटी से संशिप जनकारी थी द्रपदी मुर्मूजी के बारे में यह जानकरी आपको कैसी लगी कॉमेंट बॉक्स में जरू बताइएगा साथ में वीडियो अच्छा लगा तो लाइक क